नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चेर परीचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत पूर्ण जानकारी को लेकर के जिहां आज का हमारा टॉपिक है लहसुन और दूद का ये उपाए साइटीका का दर्द जोडों का दर्द कोलेस्टरॉल कबज और माइगरेन में किसी संजीवनी से कम नहीं है इसका सिवन कैसे करना है बस इस बारे में जानते हैं आज कर लोगों के जीने का उपाए पहले की अपेक्षा बहुत बदल गया है आज के समय में खान पान में लपरवाही के कारण कमजोरी के साथ साथ स्वास्ते संबंदी भी कई सारी समस्याएं आने लगी हैं आज हम आपको दूद के साथ लहसुन के सेवन से होने वाले छे बड़े फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं आज कल ज्यादा तर लोगों के घुटनों में दर्द साइटी का की समस्या रहती है कभी कभी तो ये दर्द इतना बढ़ जाता है कि चलने फेरने में दिक्कत आने लगती है कभी कभी तो इस दर्द के कारण घुटनों में सूजन की समस्या भी हो जाती है पर आज हम आपको लहसुन और दूद का ऐसा तरीका बताने जा रहे हैं जिनके प्रयोग से घुटने का दर्द साइटी का अच्छा हो जाता है यहीं नहीं इस उपाई से कुलेस्ट्रोल, कभज, अपच और माइग्रेन इत्यादी जैसी समस्याओं से ही निजात मिलती है दूद और लहसुन के फायदे साइटी का का दर्द, चार लहसुन की गुलियां और 200 ml दूद, सबसे पहले लहसुन को काट कर दूद में डाल दें, दूद को कुछ मिनर तक उबालें उबलने के बाद इसे मीठा करने के लिए थोड़ा शहद मिला लें, इस दूद का रोजाना सेवन करें, जब तक दर्द खत्म न हो जाए तब तक करना है आपको कोलेस्टरोल, दूद और लहसुन का मिश्रान आपके हरिदय धमनियों के रुकावट यानि उसमें जमे हुए कोलेस्टरोल को खत्म करने में मदद करता है और हाई कोलेस्टरोल की समस्या को दूर करता है कबज, आयरुवेद के अनुसारीह प्राकृतिक पे दूद और लहसुन का मिश्रान आतों को सक्रिय कर कबजी की समस्या को दूर करता है और गुदा मार्ग को भी नर्म बनाता है अपच दूद और लहसुन का यह मिश्रन पाचक रसो के निर्मार में अहम भूमिका निभाता है जिससे एसीडिटी और अपच जैसी समस्याओं में लाब होता है जोडों का दर्द इस दूद में शोथ रोधी तत्व होते हैं जिसके कारण यह जोडों के दर्द में विशेश रूप से फायदे मन साबित होता है अगर आपके घुटनों में दर्द की समस्या रहती है तो इसके लिए नेमित रूप से एक लास दूद में तीन से चार लहसुन की कलियां डाल कर उबाल कर पीएं आपको लाब होगा इसे पीने से दर्द से रहत मिल जाएगी माइगरेन के मरीजों के लिए दूद और लहसुन का यह मिश्रान बेहद लाब दायक है यह समानी सिरदर्द से भी निजात दिलाने में मददकार है जिहां दोस्तों तो अगर आप लहसुन और दूद प्रियोक करते हैं एक साथ तो आपको इतनी सारे फायदे होते हैं इसलिए यह बहुत ही कारगर और शदी है हम सभी के लिए क्योंकि हमारे शरीर को पोशक्तत्व भी मिल जाते हैं इसके साथ साथ बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा भ सभी के साथ जोड़ते हैं के और